Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Vibrant Village Programme के बारे में, जो हाल ही में चर्चा में बना हुआ है। हाल ही में गृह मंत्री Amit Shah ने Vibrant Village Programme यानी कि वीवीपी की शुरुआत की है। चीन को इस प्रोग्राम और यहाँ तक कि Amit Shah के दौरे से भी ऐतराज है, इसी वजह से ये चर्चा में बना हुआ है। तो चलिए सबसे पहले देखेंगे कि इसकी पृष्ठभूमि क्या है, यानी कि चीन को क्यों ऐतराज है। 21 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ की रात की बात है। arunachal pradesh का किबिथू गांव, भारतीय चौकियों पर 300 चीनी सैनिक अचानक गोलाबारी करने लगे। किबिथू में भारतीय सेना की 6 कुमाऊं रेजिमेंट तैनात थी। उसने चीन की गोलीबारी का मजबूती से जवाब दिया। इस दौरान चीन के 60 से 70 सैनिक मारे गए, वहीं भारत के 4 सैनिक शहीद हो गए। सेना ने सरकार से हवाई हमले की मदद मांगी, लेकिन उस वक्त सरकार ने इसका आदेश नहीं दिया। इसके बाद 6 कुमाऊं रेजिमेंट को वोलेंग में पहुंचने का आदेश मिला। लिहाजा किबिथू में चीनी सेना घुस आई। हालांकि उन्नीस सौ बासठ का युद्ध खत्म होने के बाद चीनी सेना किबिथू से वापस चली गई थी। तो यही है यहाँ का इतिहास, जिसकी वजह से इस एरिया में चीन का इंटरेस्ट भी देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे Vibrant Village Programme के बारे में। केंद्र सरकार ने चीन सीमा यानी कि एलएसी से लगे गांवों को डेवलप करने के लिए Vibrant Village Programme शुरू किया है। इसके तहत arunachal pradesh, Sikkim, Uttarakhand, Himachal Pradesh और केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के 19 जिलों के 46 ब्लॉक में 2967 गांवों को चुना गया है। सबसे पहले इस प्रोग्राम के तहत छह सौ बासठ गांवों को डेवलप किया जाएगा। इनमें से अकेले 455 अरुणाचल में है। इन गांवों को पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा। यह प्रोग्राम काफी मामूली लग सकता है, लेकिन यह पूर्वोत्तर में चीन की विस्तारवादी नीति का मुकाबला करने की सबसे अच्छी रणनीति में से एक है। केंद्र सरकार ने इस प्रोग्राम के लिए 4800 करोड़ रुपए का फंड रखा है। इसमें से 2500 करोड़ रुपए सिर्फ रोड कनेक्टिविटी के लिए है। इस प्रोग्राम का उद्देश्य न केवल आजीविका या जॉब की तलाश में इन गांवों से शहर में जाने वाले ग्रामीणों को रोकना है, बल्कि जो शहर चले गए हैं उन्हें वापस लाना भी है। अब अगर बात की जाए कि इन गांवों को कैसे डेवलप किया जाएगा, तो आजीविका के कई प्रोग्राम्स को Vibrant Village Programme में शामिल किया गया है। इनमें मधुमक्खी पालन, कृषि उपज में सुधार, हस्तशिल्प और स्थानीय उत्पादों को प्रोत्साहित करना शामिल है। साथ ही इन प्रोग्राम्स को बाजार तक पहुंच भी प्रदान कराई जाएगी।
पर्यटन को बढ़ावा दिया जाएगा और पर्यटकों के लिए गाइड बनाने की ट्रेनिंग देना भी इसमें शामिल है। स्थानीय लोगों को पर्यटकों के लिए होम स्टे शुरू करने के लिए लोन और ग्रांट दिए जा रहे हैं। साथ ही स्थानीय लोगों को इसे चलाने के लिए प्रॉपर ट्रेनिंग दी जा रही है। साथ ही स्थानीय लोगों को इसे चलाने के लिए प्रॉपर ट्रेनिंग दी जा रही है। किबिथू में और इसके आसपास ग्लैम्पिंग को बढ़ावा देने की भी योजना है। किबिथू को एक साल के भीतर आधुनिक स्वास्थ्य देखभाल और शिक्षा सुविधाएं मिल जाएंगी। इस प्रोग्राम से रोजगार के बहुत सारे रास्ते खुलेंगे। हम स्थानीय लड़के लड़कियों को मुफ्त में कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक की ट्रेनिंग देने की योजना बना रहे हैं, ऐसा वहां सरकार का कहना है। ऐसे लोगों की स्किल्स को निखारने के लिए विशेष संस्थानों से उन्हें ट्रेनिंग दिलाई जाएगी ताकि वे वर्ल्ड क्लास के उत्पाद बना सकें। अगर हम इस एरिया की बात करें तो किबिथू की वर्तमान जनसंख्या 2000 से कम है और अधिकांश 320 परिवारों के दो या दो से अधिक सदस्य अरुणाचल या देश के दूसरे शहरों में रहते हैं। इस प्रोग्राम का लक्ष्य यह है कि कम से कम किबिथू के कुछ बेटे और बेटियां दो साल के भीतर अपने पैतृक गांव लौट सकें। लोहित नदी के दाहिने किनारे पर 4281 फीट की ऊंचाई पर स्थित किबिथू में बागवानी और फूलों की खेती की अपार संभावनाएं हैं। अगर इस प्रोग्राम के महत्व की बात की जाए तो ये काफी महत्वपूर्ण है। भारत और चीन करीब 3500 किलोमीटर लंबी सीमा शेयर करते हैं, इसे एलएसी कहते हैं। ये सीमा तीन सेक्टरों में बटी हुई है। पश्चिमी सेक्टर यानी लद्दाख जो पंद्रह किलोमीटर लंबी है। मध्य सेक्टर जिसमें हिमाचल प्रदेश और Uttarakhand शामिल है जो कि 545 किलोमीटर लंबी है। पूर्वी सेक्टर अर्थात Sikkim और arunachal pradesh जो कि 1346 किलोमीटर लंबी है। इन सभी राज्यों की सीमाओं से सटे गांव वीरान हो चुके हैं। लोग रोजगार की तलाश में गांव से शहर में जा चुके हैं। स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी के लिहाज से एलएसी से सटे इन गांवों की आबादी अच्छी खासी होनी चाहिए। यही वजह है कि चीन ने भी एलएसी के किनारे मॉडल गांव को बसाया है। हमें यानी कि इंडिया को एलएसी के हमारी तरफ के गांव के लोगों को वहां बने रहने के लिए प्रोत्साहित करने की जरूरत है। इसके लिए हमें उन्हें सभी आधुनिक सुविधाएं और अच्छी आजीविका के अवसर प्रदान करने की जरूरत है। चीन सीमा से सटे गांव के लोग हमारी सेना की आंख और कान हैं। सीमा के हमारी और गांवों में ज्यादा आबादी होने से चीन की कब्जा करने की रणनीति सफल नहीं हो पाएगी। दरअसल चीन आबादी वाले क्षेत्रों पर बहुत आसानी से दावा नहीं कर सकता है। Vibrant Village Programme के तहत डेवलप होने वाला किबिथू पहला गांव होगा। हालांकि इसी तरह का एक और प्रयोग छोटे पैमाने पर भारतीय सेना ने एक साल पहले अरुणाचल के कहो में किया था।
कुरुंग कुमे जिले में एलएसी के इस तरह दामिन गांव में भी ऐसा ही प्रोग्राम चलाया गया था। इससे गांव में काफी बदलाव देखने को मिले थे। इसके बाद से कुरुंग कुमे जिले में एलएसी के पास दामीन और कुछ अन्य दूरदराज के गांवों में रिवर्स माइग्रेशन देखने को मिल रहा है, यानी जो स्थानीय लोग बेहतर अवसरों की तलाश में अपने गांव को छोड़कर चले गए थे वे अब लौटने लगे हैं। अगर तुलना की जाए भारत के इस प्रोग्राम और चीन के बसाने की योजना के बारे में, तो हम अब देखेंगे कि दोनों में बेहतर कौन सा है, यानी कि भारत का Vibrant Village Programme चीन के गांव बसाने के प्लान से कितना बेहतर है। चीन तिब्बत में जियाओकांग मॉडल गांव में चीन के गरीब हान लोगों को बसा रहा है। हालांकि ये गांव हान लोगों के इलाके से बहुत दूर है, साथ ही हिमालय का मौसम भी इन लोगों के रहने के लिए अनुकूल नहीं है। चीन चाहता है कि हान समुदाय के लोग इन गांवों में बस जाएं ताकि स्थानीय तिब्बतियों की शत्रुता का मुकाबला किया जा सके, जो मानते हैं कि चीन ने उनके देश पर क्रूर तरीके से कब्जा जमा रखा है। मूल योजना सफल नहीं होने पर चीन ने पैसे के दम पर कुछ तिब्बतियों को यहाँ पर बसाया है। उन्हें चीन की सेना पैसे भी देती है। इसके बावजूद चीन तिब्बत के लोगों पर भरोसा नहीं करता है। चीन की सेना ने जियाओकांग गांव में तिब्बती लोगों पर नजर रखने के लिए व्यापक निगरानी उपाय कर रखे हैं। ऐसे में एलएसी के पार गतिविधियों और भारतीय सेना के गश्ती दल पर नजर रखने के लिए इन गांवों को बसाने का मूल उद्देश्य सफल नहीं हो पाया है, यानी कि चीन की योजना काफी सफल नहीं हो पाई है। चीन के जियाओकांग गांव में सभी आधुनिक सुविधाओं वाले घर हैं, लेकिन रहने वालों के लिए नहीं जिनके लिए वे बनाए गए थे। चीन भी चाहता था कि मुख्य भूमि से पर्यटक इन गांवों का दौरा करें और वहां रहें, लेकिन वह उद्देश्य भी विफल हो गया क्योंकि हान समुदाय के लिए ये गांव बहुत दूर और दुर्गम है। एलएसी के पार के अधिकांश चीनी गांव अब पीपुल्स लिबरेशन आर्मी यानी पीएलए के लिए आवासीय क्वार्टर और रसद सुविधाओं के रूप में काम करते हैं। ऐसे में यह चीन के लिए पैसे की बर्बादी भर है। दूसरी ओर भारत के वाइब्रेंट विलेजेस मॉडल में आदिवासियों की स्थानीय आबादी जैसे किबिथू में मेयर और जखरिंग को प्राथमिकता दी गई है। यहाँ स्थानीय लोगों के जीवन की गुणवत्ता को बढ़ाने के उद्देश्य से पीपुल सेंट्रिक प्रोग्राम बनाए गए हैं। सीमा पर भारतीय सेना की आंखों और कानों के रूप में सेवा करने के लिए स्थानीय आबादी का होना बेहद जरूरी है। इसकी वजह यह है कि लोकल लोग इन दुर्गम इलाकों के चप्पे-चप्पे से परिचित होते हैं। साथ ही भारत ने अपने प्रोग्राम में लोकल लोगों को आधुनिक सुविधाएं देने के साथ कमाई का जरिया बढ़ाने वाले उपाय भी किए हैं। यही कारण है कि भारत का मानवीय और परोपकारी Vibrant Village Programme चीन के निरंकुश मॉडल से कहीं बेहतर है। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.